सुप्रभात बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो बच्चों, मैं आज आपको हिंदी की एक नई कहानी सुनाने जा रही हूँ और कहानी का नाम है दो मूर्ख बकरी। यस तो बच्चों, इस कहानी में दो मूर्ख बकरियाँ होती हैं। तो आज हम उनकी मूर्खता के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? तो चलिए। एक बार की बात है, एक गाँव के समीप एक नदी बहती थी। उस नदी पर पेड़ के तने का एक तनपुर था। वह तना इतना पतला था कि एक समय पर एक ही व्यक्ति गुजर सकता था। उस पुल पर से एक बार एक बकरी गुजरने लगी। तभी दूसरी तरफ़ से दूसरी बकरी भी उसी पुल पर आ गई। वह दोनों बकरियाँ पुल के बीचों बीच आकर खड़ी हो गईं। तभी पहली बकरी बोली, पहले मुझे पार करना है, पहले मुझे पार करना है। तभी दूसरी बकरी भी बोली, नहीं नहीं, पहले मैं पुल पार करूँगी। दोनों मूर्ख बकरियों में लड़ाई होने लगी और वे आपस में लड़ते लड़ते नदी में गिरने लगी और दोनों से संभला नहीं और दोनों नदी में गिर गईं। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें मूर्खता नहीं दिखानी चाहिए, समझदारी से काम लेते हुए काम करना चाहिए।